Hello friends, welcome back to my channel. बड़े बुजुर्गों द्वारा बताए गए ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें। नंबर एक, सर्दियों में नाखून के बराबर जावित्री चूसने से सर्दी के असर से बचाव होता है। नंबर दो, रोज़ाना खाना खाने के बाद छाछ पीने से कई रोग नहीं होते हैं, साथ ही चेहरे पर चमक भी आ जाती है। नंबर तीन, पेट में कीड़े हो तो टमाटर, काली मिर्च और नमक के साथ सुबह शाम खाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। नंबर चार, आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए सुबह सुबह हरी घास पर चलना चाहिए। नंबर पाँच, रोटी बनाते समय भाप से हाथ जल जाए तो आलू काटकर उसका टुकड़ा लगा लें, उससे आराम मिलेगा। नंबर छः, पेट अगर ज़्यादा बढ़ गया हो तो लहसुन के रस से पेट की मालिश करें, पेट कम हो जा, होने लगेगा। नंबर सात, जिन औरतों के चेहरे पर दाग धब्बे हैं तो उन्हें तुलसी का रस पीना चाहिए, इससे कुछ ही दिनों में दाग दूर हो जाएंगे। नंबर आठ, अगर आप सब्जी को ताज़ा रखना चाहते हैं तो पानी में सिरका मिलाकर सब्जियों पर छिड़क दें। नंबर नौ, रात को सोने से पहले चाय पीने से बचें, इससे आपको पेशाब का इन्फेक्शन हो सकता है। नंबर दस, दही को जल्दी से अच्छी तरह जमाने के लिए रात को जमाते वक्त दूध में साबुत हरी मिर्च डाल दें, इससे दही अच्छी जमेगी। नंबर ग्यारह, घर से बाहर निकलते समय एक चम्मच अजवाइन मुंह में रखकर निकले, इससे आपका शरीर गर्म रहेगा। नंबर बारह, सरसों का तेल हल्का सा गर्म करके सिर की मालिश करने से बाल काले, लंबे और घने हो जाते हैं। नंबर तेरह, कॉफ़ी पाउडर में एलोवेरा जेल मिलाकर चेहरे पर लगाने से दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। नंबर चौदह, नीम के पत्तों का रस पीने से पेट साफ रहता है और कभी एलर्जी भी नहीं होती है। नंबर पंद्रह, फूल गोभी को पका पकाने से उसका रंग चला जाता है, ऐसा ना हो उसके लिए फूल गोभी सब्जी में दूध या फिर सिरका डालें। नंबर सोलह, विटामिन ई की कैप्सूल और एलोवेरा जेल को मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरा पर ग्लो आएगा और रूखापन दूर हो जाएगा। नंबर सत्रह, सफ़र के लिए सब्जी बनाते समय मसाला भूनते समय उसमें थोड़ा सा सिरका डाल दें, इससे सब्जी का स्वाद बढ़ जाएगा और सब्जी खराब भी नहीं होगी। नंबर अठारह, जो लोग सोने से पहले चेहरा नहीं धोते हैं वह जल्दी बूढ़े होने लगते हैं। नंबर उन्नीस, बंद गोभी का सेवन करने से चेहरे की झुर्रियाँ खत्म होने लगती है।
नंबर बीस, यदि जुकाम का सही समय पर इलाज ना किया जाए तो इससे बहरेपन की बीमारी हो सकती है। नंबर इक्कीस, खट्टे फलों से कोलेस्ट्रॉल लेवल ठीक रहता है। सर्दियों में अनार खाना सामान्य लोगों के लिए साथ ही हार्ट हार्ट पेशेंट के लिए भी लाभदायक होता है। नंबर बाईस, पके पपीते के टुकड़े को काटकर चेहरे पर लगा लें और 10 मिनट के बाद चेहरा धो लें, चमक, चेहरा चमक जाएगा। नंबर तेईस, हींग को थोड़ा सा गर्म करके कीड़े लगे हुए दांत के बीच में रखें, इससे दांत का कीड़ा मर जाएगा। नंबर चौबीस, पालक से बने चीज़ खाने से दिमाग तेज होता है और आँखों की रोशनी भी तेज होती है। नंबर पच्चीस, चावल बनाते समय उसमें चुटकी भर हींग मिला दें, इससे चावल का स्वाद अच्छा लगेगा और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत लाभदायक होगा। नंबर छब्बीस, अदरक और लहसुन को बराबर मात्रा में पीसकर एक छोटा चम्मच पानी के साथ सेवन करने से पेट की समस्या में आराम मिलता है। नंबर सत्ताईस, प्रेगनेंसी के दौरान पेट में अगर खुजली होती है तो कपूर और नारियल तेल को मिलाकर लगाएं। नंबर 28, मक्खी और मच्छर से अपने आप को बचा कर रखें, यह बहुत सारी बीमारियां फैलाते हैं। नंबर 29, जो औरतें पैरों में चांदी की पायल पहनती है उनके पैर की दर्द की समस्या खत्म हो जाती है और हड्डी भी मजबूत हो जाती है। नंबर 30, जो औरतें सुबह नहाने के बाद रसोई में जाती है उनके घर में सुख शांति बनी रहती है। नंबर 31, अगर आपकी लंबाई नहीं बढ़ रही है तो विटामिन डी का अधिक से अधिक सेवन करें। नंबर 32, गैस की तकलीफ से तुरंत राहत पाने के लिए लहसुन की दो कली छीलकर दो चम्मच शुद्ध घी के साथ चबाकर फौरन चबाकर खाएं, फौरन आराम मिलेगा। नंबर 33, आलू का छिलका आपकी त्वचा पर ब्लीच की तरह काम करता है। इसे लगाने से आपकी काली पड़ी त्वचा का रंग सुधरता है, इसलिए आज के बाद आलू के छिलके को फेंके नहीं बल्कि उसका इस्तेमाल करें। नंबर 34, जीरा, अजवाइन और काला नमक एक साथ खाने से पेट से पेट निकलने की समस्या खत्म हो जाती है। नंबर 35, पैरों के तलवों पैरों के तलवों में विक्स लगाकर सोने से सीने का कफ दूर होता है, सर्दी जुकाम में भी राहत मिलती है। नंबर 36, सर्दी के मौसम में गोरा और सुंदर दिखने के लिए चेहरे पर निखार लाना चाहते हैं तो एलोवेरा में एक टमाटर का पेस्ट बनाकर मिक्स करके तीन से चार नीम के पत्ते मिलाकर अपने फेस पर अप्लाई करें। नंबर सैंतीस, अगर बच्चे दुबले पतले हैं तो बच्चों को दूध में कलौंजी मिलाकर पिलाया करें, वजन तेजी से बढ़ने लगेगा। नंबर अड़तीस, यदि आपको रोज़ जी मचलता है और उल्टी लगती है तो समझ जाना चाहिए कि आपका लीवर खराब होने के संकेत है। नंबर उनचालीस, जंग लगे हुए बर्तनों पर थोड़ा सा गर्म पानी लें, उसमें नींबू का रस निचोड़ कर छोड़ दें, साफ हो जाएगा। नंबर चालीस, सर दर्द होने पर आप नींबू का पत्ता सूंघ लें, इससे सर दर्द पाँच मिनट में ही खत्म हो जाएगा। नंबर इकतालीस, रोज़ाना रात को सोते वक्त पैरों के तलवे की मालिश करके सोना चाहिए, इससे आपको बहुत अच्छी नींद आएगी। नंबर बयालीस, जो औरतें ज़्यादा नहाती हैं और सिर धोती हैं, उनके बालों की जड़ें नरम हो जाती हैं और बाल गिरने शुरू हो जाते हैं। नंबर तैंतालीस, घी के दीपक के लिए सफ़ेद रुई की बत्ती का उपयोग किया जाना चाहिए, जबकि तेल की दीपक के लिए लाल धागे की बत्ती श्रेष्ठ बताई गई है। नंबर चौवालीस, दीपक हमेशा भगवान की प्रतिमा के सामने ही लगाना चाहिए। कभी-कभी भगवान की प्रतिमा के सामने दीपक ना लगाकर इधर-उधर लगा दिया जाता है, जबकि यह सही नहीं है। घी के दीपक के लिए सफ़ेद रुई की बत्ती का उपयोग किया जाना चाहिए। नंबर पैंतालीस, तुलसी के पत्तों को ग्यारह दिनों तक बासी नहीं माना जाता है। इसकी पत्तियों पर हर रोज जल छिड़क कर पुनः भगवान को अर्पित किया जा सकता है। नंबर छियालीस, किसी भी तरह के जुकाम को ठीक करने के लिए खट्टे दही में गुड़ और काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर खाएं। इससे खाने से जुकाम जल्दी ठीक हो जाता है। वीडियो में बताई गई जानकारी सामान्य जानकारी पर आधारित है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर अपने डॉक्टर से सलाह लेकर ही नियम अपनाएं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर भी कर दें। ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। धन्यवाद।